हैलो जो इसके छो राव स्वा है दोस्तों कैसे हैं आप सभी या यो पाप बहुत अच्छे होंगे दोस्तों ये मेरे पास एक जो ये टैक्टर होता है है ट्रक बढ़े-बड़े साउंड सिस्टम लगाई गई होते हैं तो दोस्तों मेरे पास ही आर्ट मॉस्टेट वाला एक एंप्लीफायर रिपेर होने लेकिन यह मॉस्टेट नहीं होते हैं अपर टोटली इसके अंदर जो आर्ट लगे हुए अंदर की तरफ और दोस्तों यह किसी को दिखाया था उन्ह मैंनोंने बोल दिया धेके कॉपरेंटी बिल्कूर ठीक लग रहे हैं कोई तूटा फूटा भी नहीं है उन्हें कहा कि यह चेंज ही होगा जबकि कस्टूमर से को स्टार तूट गहते हैं उसके बाद उनकी समझ में नहीं आया होगा तो दोस्तों इसमें प्रफ प्रोब्लम कर रखे हैं तो दोस्तों उनके कुछ ना कुछ मलब डिफेक्ट रहा की जो वे काम सही से नहीं कर पाई और इसमें आवाज प्रोपर नहीं पाई चलिए मैं दोस्ते बार चेक करा देता हूं आपको देखिए यह बैंटी का तार है मैं यहां लगा दिया है पहले मैंने बैंट पर पहले आपको दिखाने चाहता है चाहर पूलिट हो अब रहा है कि क्युक्त झा आता जाएका करें इस दुखिंग कनेक्ट करके देखा था यह रचा है नहीं देखे चलिए दोस्तों अब मैं से सवांग प्ले करता हूँ यह देखे आप थोड़ा थोड़ा भोती यह देखे मैं अपना माइक उतार के दिखाता हूँ तो दोस्तों इसके अंदर यह साउंड आ रहा है मलत किलियर आई नीरा जैसे आना चाहिए एक जम परफेक्ट तरीके से तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ जब उन्होंने बोर्ट ठीक बता दिया तो कुछ तो समंझ के बता हुआ हूआ है इस बोर्ट को ठीक बताने का क्या रिजन होता है जोस्तों देखिए इसमें कूग दो तरह गितार है एक तो यह आपने दोस्तों बैंटरी वाले तार आ रहे आप देख सकते हैं वैसे यहां पर कनेक्टर पर आ जाईए देखें यहां अरे तारे देख रहे ही हरे यह सपीकरों के है यह सपेर वी यह पे意द्ड आफ यह बनाएंगा और आपको दिखाएंगे ज़रूर तो अब यहा पर देख सकते पर चल जा रहा है यहां पर साउंड आ रहा है और दोस्टों अगर मैं इसका वोल्यम भी डिरेक्ट कर रहा हूं तो यहां पर आप देखे वोल्यम की डियक्ट रहने का इसाब होता है ग्राउंड वाली पिन को छोड़ देते हैं यहां पे इंदर ग्राउंड है यहां पे देख सकते हैं इन्पुट आउट्पुट है तो मैं यहां से देखे दोस्तों इसे शोट भी कर दे रहा हूं चलिए विल्कुल आपको लाइव दिखाऊंगा भी रिपेर करके बताएंगे अधिश की देखें यह देखें को कोई फरक नहीं पड़ रहा है दोस्तों तो दोस्तों और अप लिखाऊंगे यहां पर दोस्तों यह दोस्तों बारे वोउल्ट आती है यह लिए तब ले तो यहां तो बार वोल्ट की तो कोई दिक्कत है होनी वाली नहीं है और यहां पर आप देखेंगे एक क्यापश्चे यहां पर लगा हुआ है यह एक क्या प्लाब को अच्छा है को इस में चलता है तो इसमें क्या कर रखा है यहां पर आप देख सकते हैं बिल्कुल लाइब तो यहां पर देखेंगे दोस्तों यहां पर आपनी माइनस वोल्टेज हो गई और यहां पर दोस्तों इसका दूसरे साइड है तो इस हिसाब से दोस्तों इस पर भी दोस्तों वोल्टेज होनी चाह निनकोप्तीय है दोस्तो यहां पर इसमें लिक्तों रखाया अलब कि तरफ को यह कि दर के तर, तो इन दोनों कीक्स्ट्र मिलन जब है हमारे जबकी क्या हो रहा दोस तो एक एश्टर वॉल्टेज है एक एश्टर भी नहीं है और वह यहां से जाते है यह जूंपर यह जो company जो बना रही है यह सब कोपी चोर हैं, यह सब क्या करते हैं, एक ने बनाई, दूसरा बना देगा, बिल्कुल आई बना देगा, चलो ना चलो उनकी गारेंटी नहीं है, पस लेकिन जिसका डिजाइन को पता है, उसने सिर्फ एक बार कनेक्शन करके दे जागर किसी दूसरे का तूट गया, त यहां पर यह माइनस होती है, विपरित कर रखे हैं यहां से, चली वह चीज समझ में नहीं आएगी, आपको मैं बता दे रहा हूँ कैसे है, जैसे यहां पर समझेगा, जो भी आपका प्रियाम बोड होगा, यह समझना भी, उसमें दो मेन फिल्टर केप्सटर होंगे, अगर देख सकते हैं, चलो माइनस से भी, एक जगे मिल रहा है, एक जगे मिल रहा है, यह तरह स्रीज हो गया, यहां दूसी तरफ तो अलग है, आप देख सकते हैं, यहां पर दूसी तरफ अलग है, वो इस कैस्टर का दूसी तरफ जो सिरा है, वो अलग है, तो यहां पर यह यह और i-弦े भी यहाँ माइनस लग गया है यहाँ प्लस लग गयाँ तो यहाँ माइनस लीठी होा है निया तक होता क्या है तरफ टो किسी वी amplifier board को चलाने के लिए क्या होता है उसमें दो तरह की वोल्टेज होते हैं पहला तो दोस्ता हमारा ground point हो जाता है ground फिर उसका minus voltage उसकी plus voltage तो वो इसमें हो क्या रहा है plus voltage तो मिली है लेकि minus voltage नहीं मिली तो minus voltage के लिए करना क्या है दोस्तों यह जो preamp board होता है यह वाला preamp board यह amplifier board है यहां से power supply है दोस्तों क्या करते हैं एक तरफ से minus voltage यह et से plus voltage और जिस voltage की requirement है तो आप यहां पर दे सकते हैं और यह ज़पर आया हुआ भी है यह जब्देंग तो दोस्तों यह जम पर इसी चीज के लिए आया हुआ था यह देखिए अब यहां पर बिल्कुल लाइफ दिखा दे रहा है और आपको चला करके यह देखिए अब इसके अंदर ब्लूडूट नोट बोला है और इसके अंदर साउंड चल भी आए ठीकर नहीं मैं आपको दिखा देखा है यह मेरे फॉन में चल ला है मैं भी आपको दिखा देना चाहता हूं अब दोस्तों मैं पहले एक बार से ब्लूटूट से कर लेता हूं दोस्तों इन चीजों में काफी थोड़ा-थोड़ा समय भी लग जाता है लेकिन समझने की बात होती है अब देखना बिल्कुल आपको तस मीटर लिया मैंने मीटर से मैं वोल्टेज दिखा देता हूं मैं इसको यहां रख लिया ठीक है अब यहां पर देखो यह ग्राउंड पॉइंट बाल लेते हैं यह यहां पर फिलस वोल्टेज है यह देखे यह थोड़ा का यहां पर 12 वोल्ट देख लो आप यहां पर देख यहां लगवा है थोड़ा से देखिए यह देखिए नीले वाला तार यहांसे गायरा रहे और यह यह इसी चीज के लिए महलों जोन्सी व्र मीशिन है वो आउट्पुट की सप्लाई से आप दे सकते हैं या आप कहीं से भी इसको 12-12 करके दो तो फिलाल कैस्व में सिर्फ 12 ल लेते हैं बड़ा सा कोई वेक वायर लेते हैं इसको यहां पर जंपर करते हैं यह देखिए हमने इसको यहां पर जंपर कर दिया अब इस वायर को इस से अटेच्च कर देते हैं क्योंकि यह वायर वहीं पर आ रहा है यह कमी यहीं चोड़ रखिए थी बस राज नहीं बिल्कुल लाई है इसके अंदर अब साउंड आ गया है जैसे हम इसके अंदर पूरा प्रो पर साउंड देंगे अब देखिए हर जंगे देखिए यह देखो प्रो प्रास लेके हैं यह आ यहा है थोड़ा से कम हो रहा है और को हिले कि थोड़ा से यहां पर क्या हो रहा है गाना बंद हुगा यहां चलिए मध्या को अब यहां से मंदा करता हूं यह देखो बिल्कुल लाइव आपके सामने यह देखें तो बस दोस्तों यही प्रोब्लम थी इसके अंदर जो इसकी जो ओडियो को बराबर वॉल्टेज ना मिलने के वज़े से इनपुट आउटपुट में यह ओडियो परदान नहीं कर रहा था और आपने वह वोल्टेज दे दी इसको बराबर अभी परफेक्ट चल चुगा है तो दोस्तों आपको कुछ इसमें अच्छा समझ में आया होगा कुछ आपको भी आगे सीखने को मिले होगा तो प्लीज एक कि एक वीडियो को लाइक करें और जो चनल पर देना सुग्साब करें थैंक यू